यूट्यूब चैनल DHEERAJ VERMA ACC में आपका स्वागत है। देखते हैं क्लास नाइन्थ प्रश्नावली वन बी। तो पहला सवाल कह रहा है निम्नलिखित पूर्णांकों के योगात्मक प्रतिलोम लिखिए। तो देखिए योगात्मक प्रतिलोम में क्या होता है, योगात्मक प्रतिलोम में सिर्फ निशान चेंज हो जाते हैं, प्लस का है तो माइनस हो जाता है और माइनस का है तो प्लस का हो जाता है और कुछ भी नहीं होता है, यानी संख्या सेम टू सेम रहती है। अब देखिए समझिए, माइनस सात का योगात्मक प्रतिलोम कितना होगा, प्लस का सात होगा, ठीक। और जीरो का तो जीरो का जीरो ही होता है, ये नहीं कि प्लस का है तो माइनस का हो जाए, क्योंकि शून्य जो होती है स्वयं के एक योगात्मक प्रतिलोम होता है। अब देखिए एक है जो, तो एक का क्या हो जाएगा, माइनस का एक हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर समझिए ए प्लस बी, इसके आगे जो निशान लगा वो किसका लगा है, माइनस का। तो इसका समझिए ए प्लस बी ये जो ब्रैकेट है, तो अब ये इसके आगे कौन सा निशान लगेगा, प्लस का। समझ गए अच्छे से, यानी ये हो जाएगा सिर्फ और सिर्फ ए प्लस बी। अब कह रहा है वितरण नियम से पंद्रह गुणे बत्तीस का मान ज्ञात कीजिए। तो देखिए इसका जो संकेत में ऑलरेडी दे रखा था, यानी हम कह सकते हैं पंद्रह गुणे बत्तीस को हम कह सकते हैं पंद्रह गुणे बत्तीस को लिख सकते हैं तीस प्लस दो, ठीक। इस अब ये क्या हो जाएगा, पंद्रह की गुणा होगी पहले तीस से प्लस पंद्रह की गुणा होगी दो में। इसे कहते हैं योग संक्रिया पर गुणा का वितरण नियम, गुणन का वितरण नियम। तो ये हो जाएगा पंद्रह तिया पैंतालीस यानी चार सौ पचास और पंद्रह दुना तीस, तो चार सौ पचास और तीस जोड़ेंगे तो ये आ जाएगा हमारा चार सौ अस्सी, ये हमारा आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर तीसरा कह रहा है धन पूर्णांकों में एक उदाहरण सहित दर्शाइए कि संक्रिया पर योग का वितरण, योग संक्रिया पर योग का वितरण नियम असत्य होता है। अच्छे से समझिए, जैसे मान लेते हैं कोई संख्या हम मान लेते हैं, जैसे मान लेते हैं तीन प्लस चार प्लस छः, मान लो यही संख्या मान लेते हैं। तो देखिए अब इसको अगर हम जोड़ते हैं तो कितना आ जाएगा, तो देखिए तीन और चार और छः कितना होता है, चार और छः दस और तीन तेरह आता है, ठीक, तेरह आता है। लेकिन यहाँ पर कह रहा है योग संक्रिया पर योग का वितरण नियम, जैसे गुणा का वितरण नियम होता है उसी प्रकार से योग का वितरण नियम। तो देखिए योग का वितरण नियम इसका मतलब ये कह रहा है, जैसे उसमें क्या होता था, तीन के पहले चार से गुणा होती थी, फिर तीन की छः से गुणा होती थी, यानी गुणा का वितरण नियम। लेकिन यहाँ पर क्या है, योग का वितरण नियम। तो योग का अगर हम वितरण नियम करते हैं, यानी तीन को पहले चार के साथ जोड़ेंगे, ठीक, प्लस फिर तीन को छः के साथ जोड़ेंगे, तीन को छः के साथ जोड़ेंगे। तो अब इसमें क्या हुआ, तीन और चार कितना हुआ सात, और तीन और छः कितना हुआ नौ, तो ये कितना आया सोलह, जबकि इसमें जोड़ने पर कितना आ रहा था तेरह। तो क्या इधर तेरह आया इधर सोलह आया, तो क्या बराबर है? नहीं। इसका मतलब तीन प्लस चार प्लस छः बराबर नहीं है तीन प्लस चार ब्रैकेट बंद और तीन प्लस छः, ठीक। यानी यहाँ पर कह रहा है योग की संक्रिया पर योग का ये वितरण नियम है, तो क्या ये नियम क्या है? असत्य है, क्योंकि ये क्या है दोनों बराबर नहीं है। तो ये क्या है, योग का वितरण नियम जो है असत्य है। यहीं पर अगर गुणा का होता, देखिए यहाँ पर गुणा वाला समझिए, वो वो सेम आता है, तीन गुणे चार प्लस छः, इसको यहाँ पर ना, अब अगर इसको अलग हल करके दिखा दे, जैसे तीन गुणे चार प्लस छः, ठीक, तो देखिए चार और छः कितना होता है दस गुणे तीन, यानी कितना आया तीस। अगर यहाँ पर योग का वितरण नियम ना होकर गुणा का वितरण नियम होता तो देखिए तीन की गुणा हम करेंगे चार के साथ, फिर प्लस तीन की गुणा करते हैं छः के साथ, तीन चक्कू बारह और तीन छह अठारह, बारह अठारह कितना हुआ तीस। तो देखिए इसमें दोनों तरफ क्या आ गया, बराबर आ गया, इधर भी तीस है इधर भी। तो गुणा का जो वितरण नियम होता है वो सत्य होता है, लेकिन योग का वितरण नियम जो होता है, योग का वितरण नियम कर दो तो क्या यह तीन प्लस चार तीन प्लस छः, तो क्या ये बराबर होगा? नहीं होगा, इसीलिए ये क्या है असत्य है। फिर कह रहा है क्वेश्चन नंबर पाँच, दर्शाइए, क्वेश्चन नंबर चार, दर्शाइए कि पूर्णांकों में योगात्मक नियम अद्वितीय होता है। योगात्मक यानी इसका होता है क्रम विनिमय। तो माना कोई दो पूर्णांक है, अच्छे से समझिए, माना दो पूर्णांक है हमारे पास ए और बी, ए और बी। तो अब ए बराबर हम कुछ भी रख ले, मान लेते हैं दो, और बी बराबर मान लेते हैं पाँच, ठीक। तो अब इसमें क्या है, अगर हम चाहें तो ए प्लस बी लिखें और बी प्लस ए लिखें तो भी हमारा दोनों तरफ क्या होगा, बराबर ही आएगा। दो प्लस पाँच और पाँच प्लस दो, यानी इधर भी सात आया और इधर भी सात आया। इसका मतलब ये क्या है हमारा अद्वितीय नियम है। फिर क्वेश्चन नंबर पाँच कह रहा है निम्नलिखित संख्याओं में से धन पूर्णांक, धन पूर्णांक छाटिए। तो देखिए हम सब बात करते हैं धन पूर्णांक। तो धन पूर्णांक कौन कौन से होंगे, आठ में से छः गया, कितना बचा दो, वो भी क्या होगा धन पूर्णांक। यानी ये जो आठ माइनस छः है ये हमारा धन पूर्णांक है, और दो में से पाँच गया यानी माइनस तीन, तो ये हमारा क्या है ऋण पूर्णांक है। एक को भाग तीन से देंगे, यानी ऊपर भी समसंख्या मतलब धन पूर्णांक है, नीचे भी धन पूर्णांक है, भाग देंगे तो वो हमारा धन पूर्णांक ही आएगा। इधर बात करते हैं माइनस तीन गुणे माइनस चार, तो माइनस माइनस प्लस तीन चक्कू बारह, यानी ये हमारा जो है धन पूर्णांक है, माइनस तीन गुणे माइनस चार। फिर इधर देखिए आठ को जब हम दो से भाग देंगे तो आएगा चार, यानी ये क्या है हमारा धन पूर्णांक है। आठ भाग दो ये क्या है धन पूर्णांक। इधर समझिए माइनस पाँच गुणे तीन यानी माइनस पंद्रह आया, यानी ये क्या है हमारा ऋण पूर्णांक है। और तीन पच्चे पंद्रह यानी तीन गुणे पाँच ये हमारा क्या है धन पूर्णांक। एक्सरसाइज प्रश्नावली वन बी the end. अगर वीडियो कहीं पर भी अच्छा लग जाए तो लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो हो सके तो सब्सक्राइब कर दें। लाइक सब्सक्राइब करने के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।